Hello friends, मेरा नाम गोविंद है और आज हम इस video में डिस्कस करेंगे कि कैसे आप अपनी fast bowling में रिस्ट का यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप एक फास्ट बॉलर हो तो प्लीज़ video को पूरा देखिएगा और अगर आप channel पे नए हैं तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जो आपकी बॉलिंग की स्पीड होती है वो आपके दो फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। फर्स्ट आपकी ग्रिप पोजीशन, सेकंड आपकी रिस्ट पोजीशन। क्योंकि फ्रेंड जब तक आपकी ग्रिप पोजीशन अच्छी नहीं होगी तब तक आप अपनी रिस्ट पोजीशन का अच्छे से यूज़ नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स अगर आपकी रिस्ट पोजीशन अच्छी है तो आप बॉल को अच्छे से डिलीवर कर सकते हो और आप लिटिल बिट अमाउंट में पेस भी जनरेट कर सकते हो अपनी स्ट्रेंथ की अकॉर्डिंग। फ्रेंड्स अब बात करते हैं आपके ग्रिप पोजीशन के बारे में। तो फ्रेंड्स जैसे आप नॉर्मली fast bowling में बॉल को ग्रिप करते हो वैसे ही आपको बॉल को ग्रिप करना है। तो fast bowling में होता क्या है कि आपके जो दो फिंगर होते हैं वो बॉल के ऊपर ऐसे होते हैं और आपका थंब ऐसे होता है और आपके जो दो फिंगर होते हैं वो हमेशा बैंड होते हैं। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि बहुत से बॉलर के फिंगर्स के बीच में स्पेस होता है और बहुत से बॉलर बॉल को एकदम क्लोज पकड़ते हैं। तो जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो आप उसका यूज़ कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो फ्रेंड्स एक और बात कि जब भी आप बॉल को ग्रिप करना तो आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि आपको बॉल को हमेशा एकदम नॉर्मल ग्रिप करना है। ना तो आपको बॉल को ज़्यादा टाइट पकड़ना है और ना ही ज़्यादा लूज़। आपकी जो ग्रिप पोजीशन होनी चाहिए हमेशा नॉर्मल होनी चाहिए। अब बात करते हैं आपके रिस्ट पोजीशन के बारे में। तो अब मैं आपको बताता हूं कि आपको fast bowling में अपनी रिस्ट का यूज़ कैसे करना है। फ्रेंड जब भी आप बॉल को ग्रिप करना तो आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है, जो आपकी रिस्ट है वो हमेशा लॉक होनी चाहिए। रिस्ट के लॉक होने से आपको ये बेनिफिट होता है कि आप बॉल को अच्छे से डिलीवर कर पाते हो। और अगर आपकी हाइट अच्छी है तो आप अपनी fast bowling में अपनी रिस्ट का यूज़ करके बाउंस जनरेट कर सकते हो और अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग लिटिल बिट अमाउंट में पेस भी जनरेट कर सकते हो। नॉर्मली एक फास्ट बॉलर आता है, बॉल को ऐसे रिलीज़ करता है। जब आप अपनी fast bowling में रिस्ट का यूज़ करते हैं तो आप आते हैं और एंड में एकदम फ्लिक का यूज़ करते हैं, ऐसे रिलीज़ के एकदम एंड में आप फ्लिक करते हैं अपनी रिस्ट को ऐसे। तो फ्रेंड्स आप अपनी रिस्ट की हेल्प से अपनी fast bowling में लिटिल बिट अमाउंट में बाउंस जनरेट कर सकते हो और पेस भी जनरेट कर सकते हो। फ्रेंड्स अगर आपको एक कंप्लीट फास्ट बॉलर बनना है तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे मैं अपनी रिस्ट का यूज़ करूं। आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब भी आप बॉल को ग्रिप करना, जो आपकी रिस्ट की पोजीशन होनी चाहिए एकदम स्ट्रेट होनी चाहिए, कि रिस्ट ऐसे डाउन नहीं होनी चाहिए। जब भी आप अपनी रिस्ट को लॉक करना, आपकी जो रिस्ट की पोजीशन होनी चाहिए एकदम स्ट्रेट होनी चाहिए, तभी आप बॉल को अच्छे से डिलीवर कर पाओगे और तभी आप अपनी रिस्ट की हेल्प से बाउंस जनरेट कर पाओगे।
फ्रेंड्स, अब मैं आपको एक ऐसी ड्रिल बताता हूँ जिससे आप अपनी रिस्ट की पोजीशन को और इम्प्रूव कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको नॉर्मली क्या करना है कि आपको सबसे पहले अपनी रिस्ट को ऐसे लॉक करना है और फिर आपको बॉल को ऐसे थ्रो करना है। तो फ्रेंड्स, इस ड्रिल का यूज़ आप अपने घर पर भी कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, बस आपको अपनी रिस्ट को लॉक करना है और आपको दीवार पे बॉल को थ्रो करना है। अगर आप चाहते हो तो आप ग्राउंड में जाकर भी प्रैक्टिस कर सकते हो। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ। इस ड्रिल की हेल्प से आप आसानी से अपनी रिस्ट पोजीशन को और इम्प्रूव कर सकते हैं। आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching.